अस्सलाम वालेकुम welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की तीन इंतहाई अहम अपडेट्स लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। शामिल करेंगे कि इंग्लैंड प्रीति पटेल का रद्द अमल, खतरा किन को तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। दूसरी जानिब एक और अहम अपडेट को आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए फ़ैसले आना शुरू, दस साल वालों के लिए खुशखबरी। तीसरे नंबर पे अहम न्यूज़ को शामिल करेंगे जो कि England red list travel update, नई सहूलत क्या और पाकिस्तानियों के लिए हुकूमत का ऐलान। तो इन तमाम खबरों की तफसीलात जाने के लिए आप सबसे हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स की जानिब। की पहली खबर को शामिल करेंगे। इंग्लैंड प्रीति पटेल का रद्द अमल, खतरा किन को तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। यूके होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल की तमाम तर कोशिशों के बावजूद गैर कानूनी तारकीन वतन की बरतानिया आमद का सिलसिला माजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ गया। 2021 के पहले छः माह के दौरान मजमूई तौर पर 6000 के करीब गैर कानूनी तारकीन वतन इंग्लिश चैनल अबूर करके बरतानिया पहुंच गए। गैर कानूनी तारकीन वतन को रोकने के लिए फ्रांस के साथ जदोजहद समेत दीगर तमाम इकदामात के बावजूद छोटी कश्तियों में गैर कानूनी महाजरीन की नकल मकानी रिकॉर्ड सतह तक पहुँच गई है। छोटी कश्तियों में सवार होकर बरतानिया पहुँचने वाले अफराद में मर्द, ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं, जो 21 मील का ख़तरनाक समुद्री सफ़र तय करके अपनी ज़िंदगियों को ख़तरे में डाल रहे हैं। आदाद शुमार के मुताबिक 2021 में अब तक 5,900 से ज़ायद अफराद कश्तियों में सवार होकर बरतानिया पहुँचे, जिन्हें हिरासत में ले लिया गया है, जबकि 2020 में पूरे साल में मजमूई तौर पर आठ हज़ार चार सौ सतारह अफराद गैर कानूनी तरीके से बरतानिया में दाखिल हुए थे। ये ऐसे अदाद शुमार हैं जो 2019 के लिए चार गुना थे। रवां साल सिर्फ माह जून के दौरान इंग्लिश चैनल अबूर करने वाले गैर कानूनी महाजरीन की तादाद बाईस सौ से तजावुज़ कर चुकी है। खैराती अदारों ने अदाद शुमार पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए इल्ज़ाम आयद किया है कि इसने फोर्ट्रेस बरतानिया बनाने की जुस्तजू में लोगों में स्मगलर का ख्वाब पैदा कर दिया है। ऑफिस का कहना है कि गैर कानूनी तौर पर इंग्लिश चैनल को अबूर करना मुकम्मल तौर पर नाकाबिल कबूल है। ये अमर काबिल ज़िक्र है कि प्रीति पटेल मुतनाज़ा कानून साजी करने पर गौर कर रही हैं ताकि हुकूमत को इस काबिल बनाए जाए कि वो सियासी पनाह के मुतलाशियों को प्रोसेसिंग के लिए बैरून मुल्क भेज सके।
जानिब होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल ने इस तमाम तर सूरत हाल के ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लेने का रद्द-अमल ज़ाहिर कर दिया है। उन्होंने कहा है कि जो भी ऐसे असाइलम सीकर जो इंग्लिश चैनल को अबूर करके आ रहे हैं बरतानिया, उनको दूसरे मुल्क यानी कि अफ्रीका के जो ममालिक हैं वहाँ पे उनको भेजा जाएगा। इसी के साथ अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की जानिब, जो कि इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए फैसले आना शुरू, दस साल वालों के लिए खुशखबरी। इंग्लैंड में जैसा कि इलीगल इमिग्रेंट जो कि इस हवाले से इंतज़ार में है कि कब अमनेस्टी का ऐलान होगा और इस हवाले से पटिशन पर सिग्नेचर्स भी मुकम्मल हो चुके हैं और अब इसी महीने में पार्लियामेंट में बहस होगी जो कि 19 जुलाई सेलेक्ट की गई है। तो इन सब को मद्देनज़र रखते हुए इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए अच्छी न्यूज़ जारी हुई है और गवर्नमेंट की जानिब से इस पे काम जारी है कि किस तरह से इन लोगों को एडजस्ट किया जाए। तो इस हवाले से बहुत ही क्लियर बयान जारी हुआ है। तो इस न्यूज़ की तफसीलात के मुताबिक इंग्लैंड में मौजूद जो लोग लंबे अरसे से रह रहे हैं तो उनके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि इनकी दरख्वास्त का होम ऑफिस में होना नहायत ही ज़रूरी है और ये वो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं जिनको 10 साल या इससे ज़्यादा का अरसा इंग्लैंड में रहते हुए हो गया है और जिनकी दरख्वास्त होम ऑफिस में है। तो अब इनके लिए अच्छी खबर ये है कि हाल ही में जिनको 10 से 12 साल हुए हैं, चाहे वो शादीशुदा हैं या फिर गैर शादीशुदा हैं, तो उनको वीज़ा ग्रांट होना शुरू हो गया है। और आप लोगों को वाज़ेह करती चलूँ कि आपके पास जितने भी सबूत हैं, चाहे वो मेडिकल से मुतलिक हैं या आपको कोई बीमारी है, तो आपके पास कोई भी सबूत है और आप अपनी अच्छी दरख्वास्त तैयार करके जमा करवाएं तो होम ऑफिस इसको ज़रूर देखेगी। और मज़ीद आप लोगों को बताती चलूँ कि जिन इलीगल इमिग्रेंट्स की दरख्वास्त होम ऑफिस में दर्ज हैं तो अब इन लोगों को फ़ैसले मिलना शुरू हो गए हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म का भी इस हवाले से कहना था कि हम चाहते हैं कि टैक्स अदा करने वाले आएँ ताकि इससे मईशत बढ़े। तो अब इनकी जानिब से खुफिया तरीके से ख़ास करके जिनके केसेस होम ऑफिस में दर्ज हैं तो उनको फ़ैसला मिलना शुरू हो गया है। तो इसलिए नहायत ही ज़रूरी है कि दरख्वास्त ज़रूर कीजिए, क्योंकि दरख्वास्त होगी तो होम ऑफिस इसको देखेगा, ना कि ये इंतज़ार किया जाए कि कोई ऐसी खबर आ जाएगी कि अमनेस्टी बहाल हो गई है, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। लेकिन अब ये काम खुफिया तरीके से शुरू हो गया है। इसी के साथ अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की जानिब, जो कि England red list travel update, नई सहूलत क्या पाकिस्तानियों के लिए हुकूमत का ऐलान किया। तो इंग्लैंड की जानिब से बड़ी खुशखबरी रेड लिस्ट ममालिक से आने वाले मुसाफरों के लिए जारी हुई है और मज़ीद पाकिस्तानियों के लिए 10 जुलाई ट्रैवल से मुतलिक अहम होने वाली है। और अब जो लोग रेड लिस्ट ममालिक से आ रहे हैं, चाहे वो लोग पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश से अगर इन ममालिक से आते हैं तो अब उनको जो सतारह सौ पचास पाउंड मुकर्रर होते हैं होटलों में क्वारंटाइन के लिए, तो वो अब उनको अदा नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि एक नई सहूलत दी जा रही है।
तो इस न्यूज़ की तफसीलात के मुताबिक लंदन से पाकिस्तान पीआईए की परवाज़ें बहाल करने का फ़ैसला हो गया है और अब 10 जुलाई से हेथरू एयरपोर्ट से इस्लामाबाद के लिए पहली परवाज़ रवाना होगी। और अब जैसा कि पाकिस्तान की तरफ से ग्रीन सिग्नल यानी कि इंग्लैंड से आने वालों पर पाबंदी ख़त्म कर दी गई है और अब इंग्लैंड से आने वाले पाकिस्तानियों के लिए जुलाई के महीने में 10 परवाज़ें चलाई जा रही हैं और पीआईए की परवाज़ों पर इंग्लैंड से जाने वाले पाकिस्तानियों के लिए ना कि महंगी टिकट बल्कि मुनासिब कीमत पर टिकट फ़रोख्त की जा रही है। और अब मज़ीद ये भी उम्मीद की जा रही है कि इंग्लैंड पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकाल कर ग्रीन में डाल सकता है। और अब बात करते हैं रेड लिस्ट ममालिक के मुसाफरों की जिनको नई सहूलत दी जा रही है, तो ये ख़ास करके ऐसे स्टूडेंट्स को दी जा रही है जिनके वीज़े लग चुके हैं और वो रेड लिस्ट ममालिक से आ रहे हैं, लेकिन वो स्टूडेंट्स सतारह सौ पचास पाउंड का ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। तो अब उनको यूनिवर्सिटी ने सहूलत दे दी है कि उनका सारा खर्चा यूनिवर्सिटी उठाएगी, ना कि उनको ये खर्चा खुद से अदा करना पड़ेगा। तो अब ये काफ़ी अच्छी खबर जारी हुई है उनके लिए जो कि इंग्लैंड में आने वाले हैं। दूसरी जानिब हुकूमत का बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। गैर मुल्की एयरलाइंस की जानिब से परवाज़ों की कैंसिलेशन के बाद यूरोप और इंग्लैंड समेत दीगर ममालिक से आने वाले हज़ारों पाकिस्तानी मुसाफिर स्टेशन पर फंस गए हैं, जिन्हें अब हुकूमत ने ईद से कबल वापस लाने के इंतजाम मुकम्मल कर लिए हैं। इन पाकिस्तानियों को वापस लाने के लिए कल से ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया गया है। फंसे पाकिस्तानियों को 18 फ़्लाइट्स के ज़रिए वतन वापस लाया जाएगा। उन्होंने कहा कि फंसे पाकिस्तानियों की वापसी के लिए कल से ऑपरेशन शुरू कर रहे हैं। ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होंगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।